हेलो दोस्तों all in one T channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे मेल और कमेंट्स आप सभी के द्वारा मुझे मिल रही है कि सर मैं फ़र्स्ट काउंसलिंग के लिए फ़ी पेमेंट कर दिया है, लेकिन मेरा फ़ी स्टेटस जो है अनपेड दिखा रहा है, मैं क्या करूँ? दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि इस पर बहुत सारे मुझे कमेंट्स मिल रहे थे, कारण मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ आपके प्रश्नों पर। तो दोस्तों, आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी इसकी अपडेट पता चले, अपने चैनल से जुड़ सके। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा Bihar बीएड इंट्रांस टेस्ट 2019 के फर्स्ट काउंसलिंग का फ़ी पेमेंट ली जा रही है और फ़ी पेमेंट करने का लास्ट डेट 15 अप्रैल 2019 है। अभ्यर्थियों का कहना है कि सर मैंने फ़ी पेमेंट कर दिया है, लेकिन स्टेटस में जो दिख रहा है अनपेड दोस्तों दिख रहा है, मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आता। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप फर्स्ट काउंसलिंग के लिए फ़ी पेमेंट कर दिए हैं तो आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा इसको लेकर वर्क चल रही है, यानी कि काम चल रही है। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी जो है कोई भी काम ठीक से नहीं करती है, सही समय पर नहीं करती है, जिसके कारण बच्चे जो है काफ़ी परेशान रहते हैं, चाहे फॉर्म भरना हो चाहे फ़ी पेमेंट करना हो। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप फ़ी पेमेंट कर दिए हैं और अगर आपका फ़ी स्टेटस अनपेड दिखा रहा है, आपके लिए सिर्फ दो रास्ता बचता है। पहली रास्ता ये है कि 16 तक आप लोग वेट करिए, इसे अपडेट कर दिया जाएगा, यानी कि पेड जो है कर दिया जाएगा। 16/4/2019 तक वेट करिए। अगर कल तक अगर पेड नहीं लिखा आता है स्टेटस में, उसके बाद आप लोग करेंगे क्या कि आप लोग जब फ़ी पेमेंट किए होंगे तो उसके साथ आपको फ़ी रिसिप्ट मिला होगा, यानी कि आपने डाउनलोड किया होगा कि ये मेरा फ़ी रिसिप्ट है, उस पर ट्रांजैक्शन नंबर पूरी डिटेल आपको होगी दोस्तों। तो दोस्तों वही आपके लिए मददगार है, रामबाण है कि आपका फ़ी स्टेटस यानी कि अगर अनपेड दिखा रहा है और आपके पास पेमेंट किया हुआ स्लिप जो प्रिंट आउट के रूप में आप लिए होंगे, कैफे से लिए होंगे या आप अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में प्रिंट करके रखे होंगे, उसे आप निकाल कर अपने पास रख ले, क्योंकि वही आपका सिर्फ एक प्रूफ है। ये पता चलता है कि आपने फर्स्ट काउंसलिंग के लिए फ़ी जो है पेमेंट कर दिया है। इस पर काम कर रहे हैं, बहुत जल्द इसे पेड में चेंज कर दिया जाएगा। अगर चेंज नहीं होता है तो दोस्तों आप लोगों का जो ट्रांजैक्शन आईडी है, यानी कि ट्रांजैक्शन का जो पीडीएफ आप लोग डाउनलोड किए होंगे, फाइनल जो पेमेंट स्लिप आपको मिला होगा 700 या 1000 या 500 का आपका पेमेंट स्लिप जो मिला होगा वो अपने पास संभाल कर रखें, क्योंकि उसमें ट्रांजैक्शन आईडी उसमें दिया हुआ है, पूरा डिटेल उसमें आपका दिया हुआ है कि आपने फर्स्ट काउंसलिंग के लिए फ़ी पेमेंट आपने किया है। तो दोस्तों आप सभी बिल्कुल घबराए नहीं, मुझे बहुत सारे मेल और कमेंट्स आप सभी के द्वारा मुझे मिल रहे थे कि सर फ़ी स्टेटस में मुझे अनपेड दिख रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को क्लियर कंसेप्ट दे देता हूं कि आप लोग घबराए नहीं, बिल्कुल आप लोग आश्वस्त रहे। आप लोग जो है अपने डॉक्यूमेंट्स जो है उनको कलेक्ट करें एक साथ, मतलब सब कुछ कर ले, जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगी गई है नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा उसको एक जगह कर ले, इकट्ठा कर ले। साथ में आपका जो ट्रांजैक्शन आईडी है, यानी कि ट्रांजैक्शन का फाइनल फ़ी पेमेंट का जो प्रिंट आउट है उसे अपने साथ रखें। आप जब काउंसलिंग में जाएंगे तो आप उसे लेकर जाएंगे। अगर उस समय आपसे पूछा जाएगा कि आपने फ़ी पेमेंट नहीं किया है या आपने अनपेड आपका दिख रहा है, तो आप ट्रांजैक्शन आईडी वहाँ पे आप लोग दिखा देंगे। ऐसे नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा इस पर काम चल रही है, बहुत जल्द इस पर पेड आपको दिखने लगेगा। दोस्तों आपको हम बता दें कि ये दिक्कत जो है एक दो बच्चे का नहीं है, सारे बच्चों में सारे बच्चों का यही प्रॉब्लम चल रहा है और सभी का फ़ी स्टेटस जो है अनपेड दिख रहा है। तो दोस्तों एक ही इसका सॉल्यूशन है कि आप लोग जो है फ़ी पेमेंट का रिसिप्ट जो है अपने पास रखें, जिसमें आपका सारा डिटेल उसमें दिया हुआ है, तो उसे आप अपने पास रखें और काउंसलिंग के समय उसे लेकर जाएं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। दोस्तों आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो मुझे लगता है कि मेरे द्वारा जो भी इन्फॉर्मेशन दिया जाता है शायद आपको अच्छा नहीं लगता है। तो दोस्तों लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी इसे देखे, समझे और अपना जो भ्रम है जो उसे दूर कर सके। और नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा ये काम जो है चल रही है, आप लोगों का बहुत जल्द जो स्टेटस है फ़ी स्टेटस उसे पेड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये है पूरी अपडेट। पूरी अपडेट जानने के बाद आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी इस चैनल से जुड़ सके, वीडियो को देख सके। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।